Hello students, welcome to SAAVAL CLASSES. कैसे हो आप लोग सभी? मेरा नाम है दीपक कुमार और आज की इस वीडियो के अंदर 21 October 2020 की current affairs मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। उससे जुड़े स्टैटिक जीके के पॉइंट्स भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। सो अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, पेज को फॉलो करें ताकि नेक्स्ट टाइम हर इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंच सके। आप मुझे सोशल मीडिया के अलग प्लेटफॉर्म के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं हमारे आज के सेशन को सबसे पहले क्वेश्चन के साथ, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। भारत का कौन सा स्टेट सबसे पहला स्टेट बना है जिन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा जो सेंट्रल फार्म लॉज, जो खेती संबंधित जो तीन कानून पास किए थे उनका बायकॉट कर दिया है अपनी विधानसभा में बिल पास करके? भारत का सबसे पहला स्टेट वो कौन सा बना है? तो इसका राइट आंसर है जी पंजाब। पंजाब भारत का सबसे पहला स्टेट बना है जिन्होंने ऑफिशियली विधानसभा के अंदर बिल पास करके तीनों बिल्स को रिजेक्ट कर दिया है। इनफैक्ट इन्होंने ऐसे कानून भी पास किए हैं कि अगर स्टेट में कोई मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी के बिलो अगर कोई परचेजिंग करता है तो तीन साल तक की उसे जेल हो सकती है और जो फार्म्स होंगे, जो खेत होंगे, उनको जो उनकी लैंड होगी किसानों की, उनको कैसे प्रोटेक्ट किया जाएगा। इस बिल को पास करने में आम आदमी पार्टी और शिरोमणि अकाली दल का भी जो है समर्थन सदन के अंदर देखने को मिला। ये खबर पंजाब से रिलेटेड है। तो पंजाब की राजधानी हम लोग जानते हैं सभी, पंजाब की राजधानी जो है वो चंडीगढ़ है। पंजाब का सबसे बड़ा शहर Ludhiana. Chief minister captain Amarinder Singh और पंजाब के गवर्नर का नाम है श्री बीपी सिंह बदनौर। बीपी सिंह बदनौर। आप सभी जानते हो कि पंजाब में एक सौ सतारह एमएलए बनते हैं, तेरह एमपी बनते हैं लोकसभा के, सात एमपी बनते हैं राज्यसभा के। तो स्टैटिक जीके में पंजाब से जुड़ी इन सब पॉइंट्स को भी आप लोग ध्यान रख सकते हो, याद रख सकते हो। आगे बढ़ते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चंस की तरफ। Second question, which city is declared worst in air quality index? Air quality index जिसे ए क्यू आई कहा जाता है। एयर क्वालिटी इंडेक्स में भारत का वो शहर जो नंबर वन आया है, जिसकी सबसे पुअर है, जहां एयर पोल्यूशन सबसे ज्यादा है, वो हरियाणा का बल्लभगढ़ शहर घोषित हुआ है। हरियाणा का बल्लभगढ़ शहर जो है उसकी एयर क्वालिटी इंडेक्स सबसे पुअर आई है 340। इनफैक्ट जो पार्टिकुलेट मैटर है वहां हवा विच ठोस लटकदे कण, उसकी वैल्यू 2.5 की आई है। और सेंटर पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो भारत का है उसकी एक ऐप है समीर ऐप, समीर ऐप के ऊपर इस डाटा को पब्लिश किया गया है। दूसरे नंबर के ऊपर यूपी का शहर है हवा के प्रदूषण में मुजफ्फरनगर। तो भारत का नंबर वन शहर सबसे ज्यादा एयर पोल्यूशन के अंदर जो है जी उसका नाम बल्लभगढ़ है। नेक्स्ट तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विच कंट्री हैज रिसेंटली, वो कौन सा देश है जिसने अभी अभी इन्वेंट किया है ब्रीथ टेस्ट कोविड नाइनटीन को चेक करने के लिए। ब्रीथ, सांस, सांस लो और उसी सांस से इनहेल एक्सहेल, उसी सांस से किसी तरह से टेस्ट किया जाता है और एक मिनट के अंदर वो व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव है या नहीं इसका पता लगाया जा सकता है। इसकी इन्वेंशन जिस देश द्वारा की गई है उसका नाम है जी सिंगापुर। सिंगापुर। कोरोना ने दुनिया के अंदर पिछले लगभग नौ दस महीने से कहर ढा रखा है। दुनिया में सबसे ज्यादा लोग जहां जिनकी मृत्यु हुई है कोरोना की वजह से वो अमेरिका है नंबर वन के ऊपर। अमेरिका में अब तक लगभग ढाई लाख लोग एक्सपायर हो चुके हैं। दूसरे नंबर के ऊपर ब्राजील देश है। ब्राजील देश में डेढ़ लाख लोग अभी तक एक्सपायर हो चुके हैं। तीसरे नंबर के ऊपर जो है वो मैक्सिको कंट्री है, जहां छियासी हजार लोग अभी तक एक्सपायर हो चुके हैं। चौथे नंबर पे है यूनाइटेड किंगडम, तरतालीस हजार, और पांचवें नंबर के ऊपर है पेरू, तैतीस हजार। नेक्स्ट फोर्थ न्यूज पर आते हैं। How many net subscriber has been added by Employee Provident Fund Organisation in the month of August? EPFO, आप जानते हो ना ईपीएफओ। ईपीएफओ एक सेंट्रल गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है जिसे एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता है। ये जो ईपीएफओ है इसमें कितने नए सब्सक्राइबर्स आ रहे हैं उससे पता लगता है कि देश में कितने नए लोग जो है वो नौकरी लग रहे हैं या वो जॉब लग पा रहे हैं। तो अगस्त के महीने में इस साल 10 लाख नए सब्सक्राइबर ईपीएफओ द्वारा ऑल ओवर द इंडिया जोड़े गए हैं। सो कोरोना के इंपैक्ट के बाद भारत की इकोनॉमी एक बार फिर से अपने आप को रिवाइव कर रही है। जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट लगभग 26% पहुंच गया था, अब वो वापस से इंप्रूव होना स्टार्ट हुआ है। सो 10 लाख नए खाता धारक ईपीएफओ द्वारा जोड़े गए हैं। ईपीएफओ जिसे एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के रूप से जाना जाता है, 4 मार्च सन उन्नीस सौ बवंजा ईस्वी में इसका गठन हुआ था।
नई दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर है और श्री सुनील भरतवाल जो है वो इसके ईपीएफओ को चेयरमैन है। पांचवी न्यूज है, by how much percentage by how much percentage government has increased expenditure limit of candidate contesting Lok Sabha and assembly election. हमारे देश में वो लोग जो लोकसभा के चुनाव या विधानसभा के चुनाव लड़ने जा रहे हैं, अब वो पहले के कंपैरेटिवली 10% खर्चा ज्यादा कर पाएंगे। लोकसभा में पहले 70 लाख रुपया तक वो खर्च कर सकते थे, अब इसे बढ़ाकर 77 लाख रुपया कर दिया गया है। विधानसभा के चुनाव में एमएलए बनने के लिए पहले ये लिमिट 28 लाख रुपया थी, जो 30.80 लाख रुपया कर दी गई है। भारत के लॉ मिनिस्टर द्वारा इस नोटिस को जारी कर दिया गया है और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की रिकमेंडेशंस के साथ ही ये सब काम हुए हैं। चुनाव आयोग ने कहा है उसकी रिकमेंडेशन पे काम हुए हैं। चुनाव आयोग भारत के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। 25 जनवरी 1950 ईस्वी में चुनाव आयोग का गठन हुआ था। चुनाव आयोग के मुखिया जिन्हें चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहा जाता है वो है सुनील अरोड़ा। चुनाव आयोग में इनके साथ दो इलेक्शन कमिश्नर भी होते हैं, ये हमें ध्यान रखना है। नई दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का। सिक्स्थ न्यूज की तरफ बढ़ते हैं जी। छठवीं खबर, which country is going to join Malabar naval exercise with India, America and Japan. Bharat, America और जापान जो है वो इंडो पैसिफिक ओशियन के अंदर एक बड़ी ही महत्वपूर्ण world famous military naval exercise करते हैं जिसका नाम मालाबार है। अब जो चौथा देश इनको ज्वाइन करने जा रहा है उसका नाम है ऑस्ट्रेलिया। आज इन चार देशों को दुनिया में क्वाड कंट्रीज के रूप से भी जाना जाता है। भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया की नजदीकियां इस कोरोना काल के अंदर बड़ी तेजी से बढ़ी है। चाइना के खिलाफ ये चारों देश एकजुट है। आज इन्हें क्वाड कंट्री के रूप से भी देखा जा रहा है और दुनिया में एक नया ग्रुप जो तेजी से दुनिया के सामने उभरा है वो भी इन्हीं चार देशों का है, भारत, अमेरिका, जापान और फोर्थ कंट्री है जी ऑस्ट्रेलिया। अब ये मैरीटाइम सिक्योरिटी जो है समुद्रों की और बेटर हो उसको लेकर ये चारों देश जो है ये मालाबार एक्सरसाइज जो है वो हेल्ड करेंगे। और क्योंकि खबर ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी आप सब जानते हो वो कैनबेरा है। ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा शहर जो है वो सिडनी है। ऑस्ट्रेलिया की ऑफिशियल भाषा है जी इंग्लिश। प्रधानमंत्री का नाम है स्कॉट मॉरिसन। स्कॉट मॉरिसन यहाँ के प्रधानमंत्री है। 1.3 ट्रिलियन डॉलर की यहाँ की अर्थव्यवस्था है, ये हमने बोलना नहीं है, तो इसका राइट आंसर आएगा जी ए।
नेक्स्ट सातवीं न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। विच मिनिस्टर, भारत के वो कौन से मंत्री हैं जिन्होंने अप्रूव कर दिया है एक नई डीआरडीओ की प्रोक्योरमेंट मैनुअल। डीआरडीओ अब किस तरह से प्रोक्योरमेंट करेगा, सामान खरीदेगा, बेचेगा, प्रोक्योरमेंट करना, परचेजिंग करना, तो उसके जो मापदंड होंगे वो भारत के रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी द्वारा डीआरडीओ की नई प्रोक्योरमेंट मैनुअल को 2020 का लॉन्च कर दिया गया है। डीआरडीओ भारत की आन बान और शान है। देश में जल सेना, थल सेना, वायु सेना, पैरामिलिट्री फोर्सेज के हथियारों की रिसर्च करने वाली संस्था है। उन्नीस सौ अठवंजा ईस्वी के अंदर इसका गठन हुआ था। नई दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। इसके चेयरमैन है doctor G Satish Reddy. Doctor G Satish Reddy जो है वो इसके चेयरमैन है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर ये डिपार्टमेंट जो है पड़ता है। आठवीं न्यूज है जी, विच यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर, वो कौन से यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर है जिन्होंने लॉन्च की है आयुष्मान सहकार स्कीम, जो क्रिएट करेगी एक बेटर हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर को भारत में। तो इसको लॉन्च किया गया है जी भारत के एग्रीकल्चर मिनिस्टर द्वारा, जिनका नाम है श्री नरेंद्र सिंह तोमर। नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। दस हजार करोड़ रुपए का एक्स्ट्रा बजट इसमें पारित किया जाएगा, जिससे कि रूरल इंडिया के अंदर, खास करके ग्रामीण एरिया के अंदर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को और मजबूत किया जाएगा। नाइन्थ न्यूज है जी, वर्ल्ड स्टैट डे, विश्व आंकड़ा दिवस, जो हर पांच साल के बाद मनाया जाता है, वो कौन से दिन मनाया जाएगा? राइट आंसर है बी, बीस अक्टूबर। बीस अक्टूबर को वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे, आंकड़ा दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज के वक्त पूरे विश्व के अंदर डाटा की ऑथेंटिसिटी और डाटा की क्रेडिबिलिटी वो बहुत इंपॉर्टेंस रखती है। इसको दुनिया की सबसे बड़ी पंचायत यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन द्वारा डिक्लेयर किया गया था। 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी में यूनाइटेड नेशन का गठन हुआ था। आप सब जानते हो कि एंटोनियो गुटेरेस यहाँ के सेक्रेटरी जनरल है। न्यूयॉर्क सिटी में इसका हेडक्वार्टर है। धरती के एक सौ तिरानवे देशों का समूह है United Nation. Next tenth news की तरफ आते हैं। According to World Health Organization, विश्व सेहत संगठन के अनुसार कितने देश ज्वाइन कर रहे हैं कोवैक्स फैसिलिटी को? आंसर है जी एक सौ चौरासी देश। एक सौ चौरासी देशों ने इस कोवैक्स फैसिलिटी को ज्वाइन किया है। पूरी दुनिया में वैक्सीन की इन्वेंशन तेजी से चल रही है कोरोना वायरस को रोकने के लिए, और इसकी डिस्ट्रीब्यूशन, इसकी मैन्युफैक्चरिंग में जो खर्चा आएगा वो दुनिया के चाहे अमीर देश हो या गरीब देश हो, उनमें अकॉर्डिंग टू सब पैटर्न जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। इस चीज की सहमति एक सौ चौरासी देशों ने अपनी जता दी है।
तो विश्व व्यापार संगठन पिछले काफी टाइम से जो है वो चर्चा के अंदर है। 7 अप्रैल 1948 ईस्वी में इसका गठन हुआ था। स्विट्जरलैंड के ही एक शहर जिनेवा के अंदर डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है। टेड्रस एडहम इसके डायरेक्टर जनरल है। ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं, विद विच कंट्री, वो कौन सा देश है जिसके साथ भारत शुरू करने जा रहा है अपनी नेवल एक्सरसाइज जिसका नाम है स्लाइनेक्स। स्लाइनेक्स एक नेवल एक्सरसाइज का नाम है जी। ये नेवल एक्सरसाइज भारत कौन सी देश के साथ करने जा रहा है? 3 दिन की एक्सरसाइज होगी ये जो शुरू करी जा रही है, और ये श्रीलंका के साथ होगी। श्रीलंका, श्रीलंका की राजधानी आप सब जानते हो श्री जयवर्धनपुरा कोटे, सबसे बड़ा शहर कोलंबो है। करेंसी श्रीलंकन रूपी है। 92 बिलियन डॉलर की टोटल करेंसी है। एक ही देश में राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के पद पे दो सगे भाई हैं। यहाँ के प्रेसिडेंट का नाम है गोटाबाया राजापक्षा और प्रधानमंत्री जी का नाम है महिंदा राजापक्षा। ये दोनों रियल ब्रदर हैं और एक प्रेसिडेंट है एक प्राइम मिनिस्टर है। पॉइंट सात सौ अस्सी यहाँ का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है। भारत का नीचे हिंद महासागर के अंदर जो एक हमारा नियर बाय पड़ोसी है श्रीलंका। बारहवां क्वेश्चन देखते हैं, with which country India hold a virtual summit to enhance business activity. व्यापार के अंदर दोनों देशों के बीच में व्यापार बढ़े, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बढ़े, कौन से देश के साथ भारत ने एक वर्चुअल एग्रीमेंट साइन की है, एक वर्चुअल जो है इन्होंने मीटिंग की है, नाम है जी वियतनाम। ये वियतनाम देश है। वियतनाम देश के साथ भारत का व्यापार लगभग साढ़े बारह बिलियन डॉलर का है। हम लोग वियतनाम में एक्सपोर्ट करते हैं मीट, फिश, कॉर्न, स्टील, दवाइयां, कॉटन मशीनें और खूब सारे तरह के इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स। ये बिजनेस और आगे जो है फले फूले, आगे बढ़े, एनहांस हो, इसके लिए एक वर्चुअल समिट हेल्ड की गई है। तेरहवां क्वेश्चन है, इसी कोरोना काल के अंदर ही एक भारत के एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट को लेकर गुड न्यूज ये थी कि अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, इन महीनों के अंदर एग्रीकल्चर का एक्सपोर्ट भारत से दुनिया में बढ़ा है लगभग 14.8%। 14.8% एक्सपोर्ट भारत से जो है वो बढ़ गया है। आज भारत के फूड प्रोसेसिंग मंत्री और भारत के एग्रीकल्चर मंत्री एक ही है, नाम है जी, हाँ जी, Narendra Singh Tomar. Next, India has taken up cultivation of which spices for the first time. पहली बार भारत इनमें से जो है वो कौन सा मसाला जो है वो उगाने जा रहा है, तो ये आप लोगों ने मुझे बताना है। आप लोगों के सामने जो है वो चारों ऑप्शन है। सो पहली बार जो मसाला भारत इनमें से लगाने जा रहा है उसका नाम है हींग। अब हींग भारत में पैदा किया जाएगा। मसालों के उत्पादन में भारत का वैसे भी नंबर वन जो स्टेट है वो केरला है। पंद्रहवां और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। पंद्रहवां क्वेश्चन है द सेंटर हैज इनवाइटेड, हाँ जी ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, सॉरी। भारत सरकार ने कौन से देश को इनवाइट किया है कि वो भारत में आए और उत्तर पूर्वी राज्यों में इन्वेस्टमेंट करे और बिजनेस अपॉर्चुनिटी को एक्सप्लोर करे? तो भारत ने इनवाइट किया है यूनाइटेड किंगडम को। राइट आंसर है जी पंद्रहवें का B, that is called United Kingdom. आज का लास्ट क्वेश्चन देखते थे हम लोग स्टूडेंट्स। हाँ जी, यूनाइटेड किंगडम की राजधानी है लंदन, ऑफिशियल भाषा है इसकी इंग्लिश, 6.7 करोड़ की आबादी है, बोरिस जॉनसन यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है, 2.6 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है। लास्ट क्वेश्चन है जी कि कौन सी मिसाइल सक्सेसफुली टेस्ट फायर की गई है डीआरडीओ द्वारा 19 अक्टूबर 2020 को उड़ीसा के तट से? नाम है इसका संत, जिसको stand off anti tank missile भी कहा जाता है। इस मिसाइल का सफल परीक्षण भारत के डीआरडीओ द्वारा कर दिया गया है। तो ये थी जी हमारी सारी न्यूज, स्टैटिक जीके और करंट जीके। उम्मीद करता हूं सब बढ़िया लगी। SAAVAL CLASSES पिछले 11 सालों से पंजाब के अंदर इन सभी पेपर्स की तैयारी कराने का एक लीडिंग इंस्टीट्यूट है। SAAVAL CLASSES के पास आपको online as well as classroom coaching मिलेगी, banking, SSC, railway, post office, UGC NET, Punjab TET, CTET, अभी पंजाब गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर पटवारी और कई डिपार्टमेंट से वैकेंसीज निकलेंगी, मास्टर कैडर और इन सब के लिए। अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हो, इन दोनों में से किसी भी नंबर के ऊपर आप लोग कांटेक्ट कर सकते हो। Thank you very much students, मिलेंगे हमारे नेक्स्ट सेशन के अंदर 22 अक्टूबर की current AFFAIRS के साथ। Thank you, bye.